जैश्री राम सुनकर एक बार फिर ममता दीदी को गुस्सा आ गया जी हां मुख्य मंत्री नई हटी में धरने में शामिल होने गई थी जैसे ही ममता गाड़ी लेकर भाट पाड़ा से गुजरी वैसे ही सड़क पर मौजूद लोग जैश्री राम कहने लगे फिर क्या था इसको आदेश दिया कि पूरी नाका चेकिंग की जाए कि वो लोग कौन हैं जो ऐसा कर रहे हैं आदे भाट जयाकोश्टा से युजर्णा चेटीया चाहिए आदे़ना काल्पे गुटीया गुटीया बुटीया तो और यहां चेटीया करते हैं बात यही नहीं रुकी जैसे ही ममता दीदी फिर से गाड़ी में बैठी लोग जोर-जोर से कहने लगे जैश्री राम फिर वहाँ मीडिया पहुँच गई मीडिया को भी उन्होंने सफ़ाई देते हुए कहा कि ये लोग बंगाल के नहीं हैं सब अपराधी हैं मुझे गाली गलोस दे रहे हैं जैश्री राम कहने वाले रुके नहीं और एक ही साथ नारे लगाते रहे जैश्री राम जैश्री रा आपको बता दे कि यह पहली बार नहीं है जब जैश्री राम कहने पर ममता बैनर जी को गुस्सा आया हो चुनाओ के दौरान मिदनापुर में मुख्यमंत्री सभा से लोट रही थी तब भी कुछ लोगों ने यह नारा लगाया था जिस पर दीदी ने गाड़ी से उतर कर अपना गुस्सा जाहिर किया था सवाल यह उठता है कि जैश्री राम के नारे पर मुख्यमंत्री को गुस्सा क्यों आ रहा है और सवाल यह भी है कि आखिरकार मुख्यमंत्री के काफिले में यह नारा लगाना जरूरी क्यों है आफार थे लिमीटाखिए अम्ही आफादी आछी आखिए लार गाड़ी आखिए लाजिए लाज रखादी। वाइ आउटसाइडर से लूर मन dudक ऑन लगाली टेंडर से टोफ लौन आखिए दिए अब्लगों करें देचे दी जाटर्साइडर्स gagnत बेंगॉल जाल, जाल, जाल जाल हाई! हाई! हाई!